देश की दिग्गज आईटी कंपनी Infosys के चार चालीस साल पूरे हो चुके हैं और इस मौके पर बंगलुरु में Infosys के Headquarters पर Zee Business के एग्जीक्यूटिव एडिटर स्वाति खंडेलवाल मौजूद हैं। सीधे चलते हैं स्वाति के पास और जानते हैं क्या कुछ आज आ, उनके 40 वर्ष पूरे होने पर क्या क्या हाइलाइट्स वहाँ पर देखने को मिले हैं। Swati, good afternoon, over to you.
Good afternoon. बिल्कुल आपने सही कहा, हम यहाँ Headquarters में हैं Infosys के, जो कि 40 साल इस कंपनी ने अपने पूरे किए हैं और कितनी इंटरेस्टिंग जर्नी रही है अगर आप इनके पिछले 40 साल देखें। बहुत सारे मायनों में ये पहली आईटी कंपनी है जिसने इतने लीप्स एंड बाउंड्स से अपनी ग्रोथ दिखाई है। It's on a big digital revolution now. तो मैं एक क्विकली हमारे दर्शकों के लिए समराइज करना चाहूंगी कुछ इंपॉर्टेंट माइलस्टोन्स ये 40 साल में, और मैं ये भी बता दूं कि आज सारे ही फाउंडर्स यहाँ जुड़े हैं जो ये सेलिब्रेट कर रहे हैं 40 साल। एक नॉस्टैल्जिया है और आगे इंपॉर्टेंटली क्या Roadmap है अगले 40 साल के लिए वो देखना जरूरी है। कितने कॉन्फिडेंस के साथ जो फाउंडिंग मेंबर्स हैं वो इस कंपनी को देखते हैं। आज उनके लिए एक बहुत ही प्राइड का मोमेंट जरूर है। तो यहाँ पर नारायण मूर्ति जी, नंदन नीलेकनी साहब, शिबू लाल जी, एस गोपालकृष्णन, ये सब यहाँ मौजूद हैं जो हमसे कुछ ही देर में बातचीत भी करेंगे। हम यहाँ Headquarters आए हुए हैं। मैं आपको बता दूं, ये एक्चुअली कंपनी की शुरुआत दस हजार रुपए से नारायण मूर्ति जी ने अपने वाइफ से बोरो किए थे और वैसे शुरुआत की थी इस कंपनी की। तो आप देखिए क्या हम्बल बिगनिंग्स रही है इस कंपनी की। जहां तक आईपीओ की बात करें, 1993 में इसका आईपीओ लाया गया था 95 रुपीस में, तभी भी अनसब्सक्राइब हुआ था मैं बताऊं, बट जब लिस्टिंग हुई तो ये 52% प्रीमियम पर लिस्ट हुआ था 135, 145 रुपीस पर। और तब से देखिए 250 मिलियन डॉलर की तब की रेवेन्यू कंपनी आज 70 बिलियन डॉलर से ज्यादा की हो चुकी है। तो इंडिया के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट आई थिंक एक डिजिटल या आईटी स्पेस में जिन्होंने काम किया है और नाम कमाया है, वो मैं कह सकती हूँ at the global front. Also ये पहली इंडियन कंपनी थी जो लिस्ट हुई है नैस्डैक में 1999 में। बहुत बड़ी बात थी उस टाइम पे, बहुत सारी इंडियन कंपनीज ऑब्वियसली नहीं थी जहां और टेक स्पेस में स्पेशली, बट Infosys ने ये करके दिखाया 1999 में। फिर अपने एक्सचेंजेस पे भी पिछले साल इनको 2021 में 25 साल पूरे हुए और इन्होंने हंड्रेड थाउजेंड डॉलर का रेवेन्यू यहाँ पर क्रॉस किया पिछले साल। सो, बहुत सारे इंटरेस्टिंग जर्नी के थ्रू हमने देखा कि इनकी ग्रोथ होती गई और आज कहां से कहां कंपनी पहुंची है। इनके फाउंडिंग फाउंडिंग मेंबर्स हैं जो डेफिनेटली यहां पर इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। सलिल पारेख जब से आए हैं, जो कि कंपनी में 2018 से हैं, उनकी भी जर्नी अगर आप देखिए तो उन्होंने बहुत कंट्रीब्यूट किया है, बिकॉज बीच में एक पीरियड था जहां थोड़ी सी अनसर्टेनिटी हमने देखी थी, बट उससे वो उभर कर कोविड में हमने देखा कंपनी ने बहुत अच्छा प्रदर्शन दिखाया और numbers are doing the talking really here. और जिस तरह से एक्विजिशंस लिए हैं कंपनी ने, आगे भी डिजिटल पर फोकस कर रही है और लीड ले रही है। I think future is looking bright.
डेफिनेटली ब्राइट है और जब चार दशकों का वक्त एक कंपनी यहाँ पर पूरा करती है तो बहुत मजेदार कहानियां भी होती हैं, इमोशंस आर ऑन हाई और ऑफ कोर्स अनगिनत माइलस्टोन्स है जिसके बारे में अक्सर हम पढ़ते आए हैं, सुनते आए हैं नारायण मूर्ति साहब की भी तरफ से। और जो ये पूरी फाउंडिंग कमेटी है, जो फाउंडिंग मेंबर्स हैं, उनका किस प्रकार का योगदान रहा है, क्या-क्या चैलेंजेस फेस किए, क्या-क्या उपलब्धियां देखी हैं, ये अपने आप में ही एक बड़ी कहानी साबित होती है। अ, Swati, thank you so much for the update. हम आगे भी जब आप प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी और जब आप फाउंडिंग मेंबर्स से बात करेंगी, हम तभी भी डिपेंड करेंगे और जानना चाहेंगे कि क्या कुछ, अ, उनका कहना है और आगे की किस प्रकार की प्लानिंग है। Thank you so much Swati, अभी फिलहाल वो अपडेट देने के लिए।